क्रेटा के उपर हमने बहुत सारे उतार चड़ाव देखे हैं अब क्रेटा की बात करें तो वहाँ पे सिर्फ क्रेटा फेसलिप की बात होगी क्योंकि existing क्रेटा के अंदर बात करने को कुछ है नहीं हर एक लोगों को पता है बहुत ज्यादा बिगती है रोड्स के उपर बहु क्रेटा के बारे में तो टीक है क्योंकि वहाँ पे सबसे ज्यादा लॉंच के अंदर वैरियेशन हमें देखने को मिल रहा है लेकिन क्रेटा एंड लाइन के बारे में क्या सीन है वह हमने आपको पोस्ट नहीं दिया था मतलब कि रिसेंटली बात करें लास्ट वीडियो जो लोग पहली बार चैनल पर आरे हैं या फिर वीडियो को पहली बात देख रहे है उन्से एक रिक्रेस्ट होगी बाकी आपको डीकण को मिलेगी को मिलें कि मतलब की एक्स्टीर सबसे पहले प्रांट की बात करेंगे तो आपको ग्रील वगणा तब कुछ नई वाली क्रेटा फेसलिप के जैसा ही देखने हो मिलेगा वहापे कोई भी चेंज आपको देखने को नहीं मिलने वाले अब ऐसा इसलिए क्योंकि नई वाली एफ्रिफेशन बॉमकर दिये जाएंगे क्रेटा एं लाएंग तो सिर्फ इतना वेरिएशन ए फिर इतना आपको डिजाइन पाठ यांडर देखने को मिलने वाले हुआ अब बात करें तो आपको डियर गया घिर और गयरा होगा हो सब कुछ 있ılar तो आपको देखने में तो kreta ही लगेगी लेकिन kreta का sportier version बोलो या फिर updated या फिर modification कराई हुई kreta आपको लगेगी kreta inline खेर interior की बात करेंगे कि वाप्टे कितने changes होने वाले सबसे पहले instrument cluster different होगा नहीं वाली kreta से थोड़ा सा और ज्यादा sporty element उसके अंदर add किया जाएगा ताकि आप अगर उसको देखो तो भी आपको थोड़ा सा sporty देखने में लगेगा instrument cluster वैसा होने वाला है बाकि import element system kreta वाली सेम आएगी वापके कोई भी change नहीं होगा जैसे changes नहीं वाली kreta के import element में होगे वैसे आपको kreta inline के अंदर भी देखने को मिलने वाला है बाकि आपको level 2 का address मिलेगा 360 degree parking camera होगा तो बहुत सारे features जो kreta लेकर आने वाले वो सब तो मिलेंगे लेकिन उसके उपर बहुत सारे features extra inline के अंदर भी देखने को मिलने वाला है खेर engine और gearbox options की बात करेंगे वहाँ पे कितने changes है तो वहाँ पे क्रेटा inline के अंदर आपको options तो नहीं मिलेंगे लेकिन सिर्फ एक option देखने को मिलेगा 1.4 या फिर 1.5 तर्बो पेट्रोल most probably 1.5 तर्बो पेट्रोल मिलेगा DCT के साथ में और उसके साथ में 6-speed का IMT आपको provide किया जाने वाला है और manual transmission अभी तक तो कोई information नहीं है कि आएगा या फिन नहीं आएगा तो 6-speed IMT आप पकटके जल सकते हो खेर launch हो की November के around तो November के around आप इसके expectation रख सकते हो in terms of launch और pricing की बा आपको अल्मोस्ट जो है साड़े सत्रा से लेके साड़े 22 लाक एक शुरूम जाएगी और 25-25 लाक और जाएगी यह information पसंद आई like, share, subscribe करके जाना बाकी अगली वीडियो तक दोस्तो ड्राइब से फूरूम जाएगी